स्वागत है आपका हमारे चैनल पे जिसका नाम है Jaankari Matters. तो जैसा कि हमें पता है कि sakchamta pariksha को लेकर के नियोजित शिक्षक जो है वो आंदोलन पे उतर आए थे और लाठीचार्ज भी उन पर हुआ था। उसके बाद जो डिप्टी सीएम है bihar के सम्राट चौधरी जी, उन्होंने आश्वासन दिया था कि 15 तारीख को वो नियोजित शिक्षकों से मिलेंगे, वार्ता करेंगे और बीच का रास्ता निकालेंगे। तो उसी से रिलेटेड यहाँ पे एक जो है वो न्यूज़ आई है और न्यूज़ आई है एक पत्रकार हैं उनके द्वारा। अब कितनी इसमें सच्चाई है ये तो आज पता चल जाएगा शाम तक में, हम इसकी पुष्टि नहीं करते हैं, लेकिन जो भी न्यूज़ आई है हमारा काम है कि आपको हम उस न्यूज़ तक पहुंचाएं। तो चलिए इस न्यूज़ को पढ़ते हैं। आज शाम 6 बजे नियोजित शिक्षकों के साथ डिप्टी सीएम की होगी वार्ता। बीजेपी प्रदेश कार्यालय में दोनों डिप्टी सीएम रहेंगे मौजूद। सम्राट चौधरी और विजय सिन्हा करेंगे शिक्षकों से बात। sakchamta pariksha से जुड़ी समस्याओं पर होगी वार्ता। तो यहाँ पे जैसा कि मैंने बताया अभी कि डिप्टी सीएम जी ने उसी दिन कहा था कि 15 तारीख को वो मतलब वार्ता रखेंगे नियोजित शिक्षक के साथ और बीच का रास्ता निकालेंगे। तो उसी को लेकर के अपडेट है कि आज शाम 6 बजे जो डिप्टी सीएम है सम्राट चौधरी जी और विजय सिन्हा जी बीजेपी प्रदेश कार्यालय में दोनों डिप्टी सीएम मौजूद रहेंगे। साथ में संगठन के नियोजित शिक्षक संगठन के कुछ नेता भी रहेंगे और बातचीत करेंगे और जो भी इस एग्ज़ाम से रिलेटेड उनको प्रॉब्लम है वो सामने रखेंगे बात अपनी डिप्टी सीएम के। देखते हैं फिर क्या डिसीजन होता है। उम्मीद है कि पॉजिटिव न्यूज़ ही आएगी। जो भी न्यूज़ आएगी आप हमारे चैनल से जुड़े रहिए। जैसे ही कोई न्यूज़ आती है हम लोग आपको ज़रूर अपडेट करेंगे इस चैनल के थ्रू। और मीनवाइल आप हमारे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और इस वीडियो को कीजिए लाइक एंड शेयर।